यार भाई लोग आप लोग बताओ क्या कसूर था एक मा का क्या कसूर था एक मा का जो कि उसका बेटा उसके सामने दम तोड़ दिया कसूर यही था कि एक मा गरीब थी गरीब थी और खाने को उसके पास नहीं था इसी के वज़े से उसका बेटा उसके सामने दम तोड़ दिया और सोचो उस माँ पे उस समय क्या भीती होगी कि उसका बेटा उसके सामने खाने के वज़े से दम तोड़ दिया और जो की बहुत ही गरीब था तो हम कहना यह चाहते हैं कि आप लोग जितना हो सके उतना गरीवी भगाओ और आप लोग अपने बेटे को पढ़ाओ जितना हो सके उतना और समझदार बनाओ और कुछ भी काम देखो, कुछ भी काम छोटा बड़ा नहीं होता है ठीक है न, हर एक काम सिखाओ अपने बेटे को और जो वह करना चाहता जो भी उसका सपना है यार गरीब पैदा होना कोई गलत बात नहीं है लेकिन गरीबी में मरना सबसे बड़ी गलत बात है हम जानते हैं कि हमारा जनम आज एक गरीब घर में हुआ है तो अगर हम उसी घर में उसी गरीब परिवार में अगर मर जाएंगे तो हमें पैदा होना बहुत बड़ा पाप लगेगा तो अगर हमें अपने जिन्दगी को, हमें अपने लच्च को पाना है तो हमें एक दम तनमंदंसे काम करना पड़ेगा ठीक है ना, और फातो काम में ध्यान नहीं देना है ठीक है, गरीबी में पैदा होना कोई पाप नहीं है लेकिन गरीबी में मरना सबसे बड़ा पाप है तो इस दुनिया में और बहुत सारे लोग हैं आप जो कि गरीब में पैदा हो रहें लेकिन अगर उठान लेना तो गरीवी में नहीं मरेंगे जैसे मैं भी ये गरीब घर में पैदा हुआ लोकिन मेरा सपना है कि मैं साल ऐक ही मीनिट के लिए अमी रादमी बनूं लेकिन अमीर आदमी बन के तभी ही मरूंगा तो गाई इस हमारा आप लोग को कैसा लगा आप ल तेने स्टूटल को जय हिंजय भारतु हुआ